Namaskar Dosto, जब भी हम B.Sc करते हैं और उनमें सब्जेक्ट्स का चुनाव करते हैं तो हम कुछ छोटी-छोटी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण फ्यूचर में हमें काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सब्जेक्ट चुनने के समय किन-किन बातों का ध्यान रखें और कौन से सब्जेक्ट चुनें तो आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो हे गाइस, मैं हूं अशोक सिंह और आप देख रहे हैं Alak Classes. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
हमेशा अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकॉन पर क्लिक करें।
तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि B.Sc में जो कोर साइंस के सब्जेक्ट हैं वो कौन-कौन से हैं। तो आप देख सकते हैं एक नंबर से पाँच नंबर तक जो हैं वो कोर साइंस हैं, जिसमें physics, chemistry, mathematics, zoology and botany, ये पांच सब्जेक्ट जो हैं बेसिकली कोर साइंस में आते हैं। इसके अलावा कुछ इंस्टीट्यूट में ये भी सब्जेक्ट उपलब्ध होते हैं, जैसे कि computer science, geography, geology, statistics and psychology. अब यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि सभी कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज़ में, यूनिवर्सिटीज़ में एटलीस्ट आपको सारे के सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, लेकिन सभी कॉलेज जो यूनिवर्सिटी से अपडेटेड कॉलेज होते हैं उसमें सारे के सारे सब्जेक्ट नहीं मिल पाएंगे। कोर साइंस के सब्जेक्ट तो आपको मिल जाएंगे, लेकिन जो सिक्स से टेन तक की लिस्ट है इसमें सारे के सारे सब्जेक्ट नहीं मिल पाएंगे। कोई एक सब्जेक्ट मिल सकता है, दो मिल सकता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप B.Sc करने जाएंगे तो B.Sc में आपके कुल तीन सब्जेक्ट आपको चुनने पड़ते हैं। तीन सब्जेक्ट जब आप फर्स्ट ईयर में रहते हैं, सेकेंड ईयर में रहते हैं तो आपको कुल तीनों सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं। लेकिन जैसे ही आप थर्ड ईयर में जाते हैं यानी फाइनल ईयर में जाते हैं तो यहाँ से एक सब्जेक्ट जो है वो आपका माइनस हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से देखेंगे तो लास्ट ईयर में आपके दो सब्जेक्ट बच जाएंगे। अब जब भी आप B.Sc करने जाएँ तो आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है, जैसे कि आपको किस सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा रुचि है, जैसे फिजिक्स में है, केमिस्ट्री में है, मैथमेटिक्स में है, या फिर जूलॉजी में है, या फिर बॉटनी में है। इनमें से किन सब्जेक्ट में आपको सबसे ज़्यादा रुचि है और उसका कॉम्बिनेशन आप लेना बिल्कुल ना भूलें। जैसे कि सपोज़ करिए अगर आपका, अगर आपकी रुचि फिजिक्स में है तो आप फिजिक्स के साथ मैथमेटिक्स ले सकते हैं, ठीक है, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी रुचि मैथमेटिक्स में है तो आप मैथमेटिक्स ले सकते हैं, फिजिक्स ले सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहें तो आप केमिस्ट्री ले सकते हैं या फिर इनमें से जो भी सब्जेक्ट आप चाहें वो ले सकते हैं। अब अगर आप इसमें बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो केमिस्ट्री में सहज नहीं होते तो उनके पास यहाँ पर विकल्प होता है कि इनमें से कोई सब्जेक्ट ले लें। लेकिन अगर आप बिल्कुल प्योर साइंस से पढ़ना चाहते हैं, यानी बिल्कुल पीसीएम से पढ़ना चाहते हैं, तो सबसे बेहतरीन आपके पास यही ऑप्शन है कि आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स ले लें। इसके अलावा अगर आप फ्यूचर में जूलॉजी बॉटनी के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, इसमें आपको काफ़ी इंटरेस्ट है, तो आप जूलॉजी बॉटनी के साथ केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं, काफ़ी पॉपुलर कॉम्बिनेशन माना जाता है। अब सपोज़ करिए कि आपने B.Sc कंप्लीट कर लिया, अब आपको टीजीटी का एग्ज़ाम देना है। अब टीजीटी का एग्ज़ाम देना तो यहाँ पर कॉम्बिनेशन जो है काफ़ी मैटर करता है। सपोज़ करिए आप साइंस के टीचर बनना चाहते हैं, तो साइंस के टीचर बनने के लिए आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन होना ज़रूरी है, ठीक है।
इसका फिजिक्स का एंड केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन होना ज़रूरी है, तो आप साइंस के टीचर बन सकते हैं। तो यहाँ पर कॉम्बिनेशन आपको ध्यान रखना है। अगर आपने जूलॉजी लिया है तो जूलॉजी बॉटनी का आप कॉम्बिनेशन ज़रूर लीजिए, ठीक है। इसके अलावा आप केमिस्ट्री भी ले लीजिए, तो यहाँ पर एक अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाएगा। वहीं अगर आप मैथमेटिक्स के टीचर बनना चाहते हैं तो मैथमेटिक्स अकेले ही काफ़ी है, यहाँ पर किसी कॉम्बिनेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो मैथमेटिक्स अगर आपने लिया है तो उसके साथ आप कोई भी सब्जेक्ट लिए हो उससे प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। अगर आप पीजीटी में जाना चाहते हैं तो आपको जिस सब्जेक्ट में रुचि है, जो आपने ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ा है, सेम उसी सब्जेक्ट से आप पीजी भी करिएगा। जैसे आपकी रुचि केमिस्ट्री में है तो आप केमिस्ट्री से ही पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री लीजिएगा, एमएससी करिएगा। इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि इससे आपको आप टीजीटी को भी देने को आपको मिल जाएगा एंड जब आप पीजीटी में जाएंगे तो वहाँ से भी आप केमिस्ट्री से पीजीटी दे सकते हैं।
I am Ashok Singh and I am N Khabri. Khabri का नाम आप लोगों ने सुना ही होगा। अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए एकेडमिक से संबंधित या फिर जॉब अपडेट से संबंधित तो आप खबरी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना बिल्कुल ना भूलें। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, जहां से आप जाके ईजिली इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके हमें फॉलो कर सकते हैं job update with Ashok Singh को, ठीक है। वहाँ पर आपको रियल टाइम अपडेट मिलता रहेगा।
तो अगर इन बातों का ध्यान रख के अगर आप B.Sc me Subject का चुनाव करते हैं तो आपको काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है फ्यूचर में। तो हे गाइस, आप बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट में लिख के। अगर अच्छी लगी हो लाइक करिएगा एंड शेयर करिएगा। फिर मिलते हैं एक नए सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।